Hello friends, this is Divya, welcome back to my channel once again. तो आज मैं आई हूँ अपनी एक फ्रेंड के घर पर। उसने लक्ष्मी माता की पूजा रखी है और साथ में ही उसने भजन भी रखे हैं। So we all friends are invited there. तो ये जो मेरी फ्रेंड सेंटर में येलो साड़ी में है ना, अभी नेक्स्ट जो पिक आएगा उसमें दिखेगी, ये जो है पिक, तो इसने ही अपने घर पर लक्ष्मी माता की पूजा रखी है, साथ में भजन भी रखे हैं। तो बहुत ही हमने यहाँ पर भजन किए, पूजा करी। मैं अभी आपको भजन की वीडियो से स्टार्ट करती हूँ इस ब्लॉग को। तो बस फ्रेंड्स, इसी तरह से हमने अपनी फ्रेंड के यहाँ पे लक्ष्मी माता की पूजा भी करी, साथ में भजन भी किए। और ये है मेरा पूरा फ्रेंड सर्किल यूएस में। और हम ना जितने भी फेस्टिवल्स होते हैं उनको फ्रेंड्स के साथ इसी तरीके से बहुत अच्छे से सेलिब्रेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे ना बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत सारे फ्रेंड्स हैं और इंडियंस भी यहाँ बहुत अच्छे हैं इस वाली कम्युनिटी में। ये है प्रसाद लक्ष्मी माता का, और प्रसाद तो वैसे भी बहुत ही टेस्टी होता है। प्रसाद के बारे में एक बात बोली जाती है कि प्र माने प्रभु, सा माने साक्षात, दा माने दर्शन। प्रसाद मतलब प्रभु के साक्षात दर्शन। तो आप कहीं पे भी जाएं तो प्रसाद जरूर पाके आएं, क्योंकि प्रसाद का मतलब होता है प्रभु के साक्षात दर्शन। तो बस फ्रेंड्स, आज दिन है सैटरडे और यहाँ पे बज रहे हैं सुबह के सिक्स थर्टी। वैसे तो मैं जनरली फाइव या फाइव थर्टी पर उठती हूँ, लेकिन वीकेंड पे मैं सिक्स थर्टी तक भी उठ जाती हूँ। और उठने के सबसे पहले मैं अपना एक श्लोक बोलती हूँ। तो ऑलरेडी ये श्लोक मैं बोल चुकी हूँ, लेकिन मैंने एक ब्लॉग में शेयर किया था कि मैं आपको एक दिन बताऊंगी कि वो जो श्लोक है जो कि मैं अपने दोनों हाथों को रब करके और देखकर बोलती हूँ वो कौन सा है। तो मैं आ गई हूँ यहाँ अब लिविंग रूम में, ताकि आपको इजीली बता सकूँ कि एक्चुअली वो श्लोक कौन सा है। तो वो जो श्लोक है वो है कराग्रे वसते लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती कर मूले तू गोविंदः प्रभाते कर दर्शनम। तो अगर आप अपने दिन की शुरुआत इस श्लोक से करेंगे तो आपको पूरे दिन बहुत अच्छा लगेगा। तो बस अपने दोनों हाथों को रब करके हाथों में इस श्लोक को बोल के भगवान के दर्शन करें और बस इन हाथों को आप अपने आ, सिर से या कहना चाहिए चेहरे से लगा लें। तो इस तरह से अगर आप दिन की शुरुआत करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। चलिए दिन की शुरुआत हो गई है, मैंने अपना पानी भी पी लिया है, साथ में योगा भी कर ली है। आज मैंने पूरा अपना एक घंटा योगा करी है, क्योंकि मंडे टू फ्राइडे बच्चे स्कूल जाते हैं तो योगा होती है, लेकिन कई बार प्रॉपर नहीं हो पाती है। तो आज ना मैंने योगा पूरा एक घंटे करी है और अब बारी आती है भगवान जी को जगाने की। फ्रेंड्स, अगर आप एसिडिक पेशेंट हैं ना तो आप अपने ब्रेकफास्ट में अंकुरित मूंग, अंकुरित मोठ और लोबिया इंक्लूड कर सकते हैं। और इसमें आपको टमाटो और अनियन डाल के नहीं खाना है, इसमें आपको सिर्फ कुकम्बर डाल के खाना है। मैंने अपने लास्ट ब्लॉग में भी शेयर किया था कि अगर आपको हाई acidity रहती है तो आप ब्रेकफास्ट में क्या ले सकते हैं। अगर आप चाहें तो लास्ट वाला वीडियो भी जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आज हम सभी ब्रेकफास्ट एक साथ बैठ के कर रहे हैं। यतका अपना दूध बिस्किट ले रही है, विवेक भी स्प्राउट्स खा रहे हैं और मैं भी स्प्राउट्स खा रही हूँ। भव अभी उठा नहीं है, भव उठ जाएगा तो वो भी हम लोगों को ज्वाइन कर लेगा। ब्रेकफास्ट के बाद जनरली मैं एडल्ट मल्टीविटामिन गमीज़ लेती हूँ और इसकी मैं दो टैबलेट्स लेती हूँ। बेसिकली ये गमीज़ हैं, टैबलेट्स नहीं है। जैसे च्यूएबल टॉफ़ीज़ होती है ना, बिल्कुल उसी तरीके से हैं। ये आपको बहुत ईजीली कॉस्को में मिल जाएंगी। अगर आप अपनी डाइट में कोई मल्टीविटामिन इंक्लूड करने का सोच रहे हैं so you can go for it. चलिए अब मैं कर लेती हूँ कुछ लंच की तैयारी। तो लंच में मैं बना रही हूँ matarpaneer, वो भी विदाउट अनियन गार्लिक। और इवन आज तो मैं इसमें दूध, दही, क्रीम, कैश्यू जो भी जैसे रिच इंग्रेडिएंट्स होते हैं ना, वो कुछ भी नहीं डालूंगी। सिंपल matarpaneer बनाऊंगी, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो बस यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है, फ्लेम को कर दिया मीडियम। मीडियम फ्लेम पे मैं इसमें डाल देती हूँ जीरा, हींग, हल्दी। जीरा, हींग, हल्दी इसमें डाल दिया है। साथ ही में मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा अदरक और एक हरी मिर्च। हरी मिर्च आप चाहें तो अपने हिसाब से थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इन सभी मसालों को थोड़ा सा भून लेते हैं। ये सब चीज़ें भुनने के बाद मैं इसमें डालूंगी कुछ खड़े गरम मसाले, जैसे तेज़ पत्ता, दालचीनी, स्टार, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और लौंग और काली मिर्च। और अब इन सभी चीज़ों को एक बार और अच्छे से मीडियम फ्लेम पर हम भून लेते हैं। अब बारी आती है इसमें टमाटर डालने की। तो यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को रफली चॉप कर लिया है और अब हम मीडियम फ्लेम पर इन टमाटर को कवर करके एकदम सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे। टमाटर को मैंने ढककर पका लिया है। अब इस टमाटर को हम अच्छे से कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे। गैस को मैंने कर दिया है बंद, क्योंकि हमको ठंडा होने के बाद मिक्सी में इसकी प्योरी बना ली है। जब तक ये टमाटर ठंडे होंगे जब तक मैं चली जाती हूँ अपनी वॉक पर।
तो चलिए वॉक मेरी हो गई है, चलते हैं अपनी matarpaneer को पूरा करने के लिए। मैंने वही सेम पैन ले लिया है, उसमें डाल दिया है दो बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल गर्म हो गया है, फ्लेम को कर दिया है मीडियम। मीडियम फ्लेम पर मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा सूखा धनिया, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। बाकी के मसाले हम पहले ही डाल चुके थे, जीरा, हींग, हल्दी, और ये चार मसाले मैंने अब इसमें अब डाल दिए हैं। अब इसमें जाएगा सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स, वो है एक चम्मच बेसन। इस एक चम्मच बेसन से हमारी सब्जी में थिकनेस भी बढ़ जाएगी और वो बहुत टेस्टी भी हो जाएगी। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मीडियम फ्लेम पर भून लेते हैं। इसको हमें जब तक भूनना है जब तक कि बेसन का कच्चापन चला नहीं जाता है। अब इसमें जाएगी हमारी टमाटर की प्यूरी, जिसको कि हमने ठंडा होने के बाद पीस लिया था मिक्सी में। टमाटर की प्यूरी डालने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा पानी। पानी आप अपने हिसाब से थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक। अब मैंने इस ग्रेवी में डाल दिया है मटर और पनीर। matarpaneer को मिक्स कर देते हैं और मीडियम फ्लेम पर कवर करके 10 मिनट के लिए इसको पकने के लिए छोड़ देते हैं। गैस को मैंने कर दिया है बंद। सब्जी बनके हो गई है तैयार। और सब्जी बनने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा हरा धनिया, कसूरी मेथी और थोड़ा सा बटर डाल दिया था। और अब बस हमारा लंच भी रेडी हो गया है। लंच फिनिश करने के बाद हम सभी लोग आ गए हैं कॉस्को अपनी जो वीकेंड की ग्रॉसरी है उसको फिनिश करने के लिए। कॉस्को का काम फिनिश करने के बाद हम सब लोग आ गए हैं डॉलर ट्री। बच्चे बहुत दिन से कह रहे थे मम्मा हैलोवीन की और डेकोरेशन लेनी है, तो बस यहाँ पे मिल भी रीज़नेबल रेट पे जाती है और बच्चे खुश भी हो जाते हैं। आते ही सबसे पहला काम होता है सभी सामान को पोंछने का, तो बस क्लोरोक्स वाइप से मैं सभी सामान यहाँ पे पोंछ दूँगी। Look at Bhav, he is very excited कि मम्मा कब डॉलर ट्री का सामान पोंछेंगी। तो मैं यहाँ इवनिंग में डिनर में बना रही हूँ बच्चों के लिए नान। तो मैं ये कॉस्को से ना ये वाले नान ले आती हूँ कभी-कभी। तो जैसे सुबह मैंने matarpaneer बनाया था तो वो बच गया है, तो बच्चों के लिए सुबह मैंने चपाती बना दी थी और इवनिंग में मैं ले आई हूँ नान। तो वो बहुत अच्छे से matarpaneer से ये नान खा लेते हैं। ये बहुत अच्छी नान होती हैं, आप एक बार चाहें तो इसको ट्राई कर सकते हैं। ये जो नान है इस ब्रांड का नाम है स्टोन फ्री। तो बस इसको तवे पर आप मीडियम फ्लेम पर डाल दीजिएगा और आगे पीछे से थोड़ा सा सेक लीजिएगा और घी या बटर लगा के किसी भी सब्जी के साथ पनीर की, और आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे बच्चों का डिनर भी रेडी हो गया है। डिनर करने के बाद बच्चे बिज़ी हो गए हैं अपनी पज़ल्स में। तो हम जब भी डॉलर ट्री जाते हैं तो बच्चों के लिए इस तरीके की पज़ल ज़रूर लाते हैं ताकि वो बिज़ी भी हो जाते हैं और उनका ब्रेन भी शार्पन रहता है। तो बच-, बजाय के बच्चों को नॉर्मल टीवी दिखाने के बजाय इस तरह की पज़ल्स में भी बिज़ी किया जा सकता है। टाइम हो गया है इवनिंग आरती का।
तुम बड़ भागनी कौन तपस्या कीन, तीन लोक तारन तरह सो तेरे आधीन। राधे तुम मेरी स्वामिनी, मैं राधे जुको दास।
जन्म जन्म मोहि दीजियो श्री वृंदा वनवास।
तो बस फ्रेंड्स, मैं व्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, become a part of our family. Thank you.